Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे आलू प्याज की बहुत ही टेस्टी सब्जी जो कि कुकरकीएकसीटी में बनके तैयार हो जाती है, झटपट बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी की। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। AlooPyajkisabji बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे जिन्हें छील करके ऐसे लच्छे में कट किया हुआ है, और दो मीडियम साइज़ के हमने आलू लिए थे जिन्हें छील करके हमने लंबाई में काटा हुआ है। दोनों चीज़ों को हमने लंबा लंबा काटा हुआ है। आप चाहें तो चौकोर टुकड़े में भी काट सकते हैं, जैसे चाहें वैसे कट कर सकते हैं। तीन से चार मैंने हरी मिर्ची ली हुई है। अब गैस में हमने एक कुकर रखा हुआ है, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। ये सब्जी जो है वो सरसों के तेल में ही अच्छी बनती है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक छोटा चम्मच राई डालेंगे, साथ ही साथ एक चम्मच जीरा डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें हींग डालेंगे, एक सूखी लाल मिर्ची डालेंगे ऐसे तोड़ के, और इन सभी चीज़ों को हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। देखिए जब अच्छे से भुन जाएगा हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज, और प्याज डाल करके हमें इस तरह से इसे चलाते हुए एक से दो मिनट तक भूनना है, यानी कि हल्का पिंक कलर आने तक इसे भूनना है। तो देखिए हल्का गुलाबी होने तक हम प्याज को भून लेंगे। साथ ही साथ हमने इसमें डाला हुआ है कूटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। तीनों चीज़ों को हमने एकदम अच्छे से कूट के डाला हुआ है। कूट के डालने से क्या होगा कि फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अदरक लहसुन के, और इसे भी हल्का सा भूनेंगे। आप देख सकते हैं प्याज जो है हल्की गुलाबी हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू। तो ये जो लंबे कटे हुए आलू हैं हम इसे डाल देंगे और इसे भी एक से दो मिनट तक भून लेंगे। शुरुआत में बस इन सब्जियों को थोड़ा सा भूनना है, बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने आलूओं को भी एक दो मिनट तक भून लिया हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, और आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाला हुआ है। थोड़ी सी डाल देंगे कसूरी मेथी, और मसाले डालने के बाद फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और लगातार चलाते हुए हम इसे आधा से एक मिनट तक भूनेंगे। ध्यान रखें आंच को एकदम धीमा कर देना है मसाले डालने के बाद, जिससे कि मसाले जले नहीं और उनका फ्लेवर भी अच्छा आए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने मसाले डालने के बाद हल्का सा भून लिया हुआ है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। जी हाँ दोस्तों, हम इस सब्जी में टमाटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिना टमाटर के ही ये सब्जी बनेगी। सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आप टमाटर पसंद करते हैं तो इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, और हमने इसमें एक छोटा ग्लास के जितना पानी डाला हुआ है। अच्छे से मिक्स करेंगे और अब कुकर का ढक्कन बंद करके हम इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे। तो बस एक सीटी में ही ये जो सब्जी है वो बन के तैयार हो जाती है। तो हाई फ्लेम में मैंने इसे सिर्फ एक सीटी आने तक पकाया हुआ है और इसके बाद इसका प्रेशर जो है वो अपने आप ख़त्म होने दिया हुआ है।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कितनी शानदार आलू और प्याज की सब्ज़ी बनके तैयार है। बट अभी इसमें थोड़ी सी खटास नहीं है क्योंकि हमने टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है। तो खटास के लिए हम इसमें आधा छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो इमली का पेस्ट भी डाल सकते हैं या इमली का पानी भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया हुआ है मैंने। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे एक मिनट तक और पका लेंगे आमचूर पाउडर डालने के बाद, ताकि जो खटास है वो पूरी सब्ज़ी में अच्छे से आ जाए। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी aloo pyaz ki sabji कुकर की एक सीटी में बनके तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल किसी के साथ भी खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। तो जब आपके घर में कोई सब्जी ना हो तो इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
बेटा खाना खाना है।
फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो।